Hello and welcome back to PYQpedia. आज हम लोग असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड कमिश्नर की जो 2004 की पेपर हुई थी उसकी पार्ट टू करेंगे। पार्ट वन में हम लोगों ने पार्ट वन पहले किया है और पार्ट वन में हम लोगों ने इंग्लिश एंड मैथमेटिक्स के क्वेश्चन देखे हैं। इंग्लिश के 25 क्वेश्चन थे और मैथमेटिक्स के 22 क्वेश्चन थे, तो 47 क्वेश्चन हम लोगों ने टोटल देखी है। आज जो हम लोग देखने वाले हैं वो 73 क्वेश्चन, और इस 73 क्वेश्चन में हम लोग पहले पॉलिटी करेंगे, ठीक है, फिर हिस्ट्री के क्वेश्चन करेंगे, फिर हम लोग जनरल साइंस एंड कंप्यूटर के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, फिर हम लोग इकोनॉमी के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, और उसके बाद जो मिसलेनियस हैं करंट अफेयर्स के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। और ये जो है हमारा 2004 की वीडियो। इससे पहले जो लोग नए आए हैं उनके लिए मैं बता दूं कि जो असिस्टेंट प्रोविडेंट फंड की कमिश्नर की एग्ज़ाम हुई थी 2002, उसकी पेपर हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। 2004 का ये लास्ट पार्ट है और 2012 की जो पेपर हुई थी वो सॉल्व कर चुके हैं एंड 2015 की जो पेपर हुई थी वो हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। इसके बाद इन्फोर्समेंट ऑफिसर और अकाउंट ऑफिसर की जो एग्ज़ाम हुई थी 2016 में एंड 2020 में जो वैकेंसी आई थी उसके भी हम लोग पेपर सॉल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो जो नए आए हैं वो यहाँ पर ये सारी भी देख लें, ठीक है। अब इसमें क्या है कि आपको टॉपिक वाइज हम लोग इसकी एनालिसिस करेंगे, डिटेल्ड में एनालिसिस करेंगे कि इस टाइप के अगर कोई भी क्वेश्चन आते हैं तो आप नोट ज़रूर बनाएं, जो भी आप वीडियो देख रहे हो उसके नोट बनाओ। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल PYQ_Pedia इस पर पहले ही अपलोड कर दी गई है, तो आप वहां पर जा कर के इसके पीडीएफ विथ question with explanation आपको वहां मिल जाएगा, ठीक है। So let's start this session. पहला जो हम लोग ने पहले बात कर लिया है कि हम जो पहला सेक्शन करेंगे वो पॉलिटी की सेक्शन होगी, और पॉलिटी में जो पहला क्वेश्चन है मैच लिस्ट वन, कमीशन या कमेटी है और दूसरे में चेयरमैन है, ठीक है ना। तो ये आपको अभी पता होने चाहिए, ठीक है, कि कमी कौन सी कमेटी थी और उसके चेयरमैन कौन था। तो पहला है economic reform commission. Now economic reform commission जो है वो 1981 में आया था और उसके चेयरमैन जो थे वो एल के झा थे, ठीक है। तो एल के झा जी थे और ये जो कमीशन थी वो इस चीज़ के लिए था जो modernisation of the economic administration, जो इकोनॉमिक एडमिनिस्ट्रेशन था उसको मॉडर्नाइजेशन करने के लिए, नया इकोनॉमिक ऑर्डर को बनाने के लिए ये कमीशन बनाया गया था और इन्होंने रिपोर्ट सबमिट की थी। सो 1981 में इकोनॉमिक रिफॉर्म कमीशन थी एल के झा के अंदर में। दूसरा है commission on centre centre state relation. So commission on centre state relation ये 1983 में बनी थी, 1983 में बनती है commission on centre state relation और इसके चेयरमैन थे सरकारिया कमीशन, आपने पॉलिटी में पढ़ी होगी, आर एस सरकारिया कमीशन, इसके तो श्री आर एस सरकारिया इसकी चेयरमैन थे, इसीलिए हम लोग इसको सरकारिया कमीशन भी बोलते हैं। इन्होंने जो एग्जामिन इनको करना था वो क्या था कि जो यूनियन और स्टेट के बीच में पावर, फंक्शन, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये बाकी जो है कैसे उनका रिलेशन अच्छा हो और उस पर क्या रिकमेंडेशन है, क्या चेंज करना चाहिए आज के समय में, वो बताया था।
इसके बाद है administrative reform commission. So administrative reform commission जो पहली आई थी वो एडमिनिस्ट्रेटिव एआरसी जो फर्स्ट आई थी, सो एआरसी फर्स्ट आई थी 1966 से 70 के बीच में था। इट वाज स्टार्टलिंग क्या हुआ था कि मोरारजी देसाई इसके चेयरमैन थे, मोरारजी देसाई, बट बाद में उनको बनाया गया के हनुमंता राव के, के हनुमंता, के हनुमंता को बनाया गया था उसके बाद चेयरमैन। तो ये आ, क्या एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन फर्स्ट था। फिर हमसे पूछा जा रहा है कि सीधे एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन पूछा जा रहा है, बट इसके बाद ए आर सी टू आई थी, तो ये क्वेश्चन जो 2004 की है, ठीक है, तो 2005 में ए आर सी टू आई थी 2005 में, तो वहाँ पे जो चेयरमैन थे वो थे श्री वीरप्पा मोइली, ठीक है, इसके चेयरमैन थे वीरप्पा मोइली। अब ये आ, किस लिए लाई लाई जाती थी एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन? आपको नाम से क्लियर है कि एडमिनिस्ट्रेशन जो है गवर्नमेंट की, पब्लिक जो एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम है उसमें रिफॉर्म्स के लिए क्या-क्या किया जाना चाहिए, है ना, और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम इंडिया में अच्छा करने के लिए क्या-क्या रिपोर्ट, क्या-क्या हम लोग सुधार कर सकते हैं, ठीक है ना, तो उसकी ब्लूप्रिंट बनाने के लिए ये सब ये आ, कमीशन बैठाई गई थी। दो कमीशन अभी तक बैठी है। इसके बाद तो आपको ये हो गया कौन सा आंसर, के हनुमंता राव, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन का। इसके बाद है committee on the preventive of corruption. So committee on prevention prevention of corruption ये 1962 में ये कमेटी बनी थी, ठीक है, और 1962 में ये कमीशन बनी थी, और इसके इसको हम के संथानाम कमेटी भी बोलते हैं, के संथानाम, ठीक है ना। सो के संथानाम कमेटी भी है, और इन्होंने कैसे करप्शन से लड़ना है उस पर इन्होंने अपना रिकमेंडेशन दिया था। और जो ये तो ये तो आपको हो गया ए का three, so C is the answer. अब डी एस कोठारी क्यों फेमस थे, तो डी एस कोठारी आपको मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि नेशनल एजुकेशन कमीशन बनी थी 1964 में, ठीक है, उसके चेयरमैन थे डॉक्टर डी एस कोठारी, है ना। इंडियन एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए ये बनाई गई थी। तो होप आपको ये समझ में आ गया होगा। एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन को नोट डाउन कीजिए, ये आपको एक्सप्लेनेशन है, यहाँ सब कुछ लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए ए आर सी चूँकि 2004 की ये क्वेश्चन है, पेपर है, और 2005 में ए आर सी सेकेंड आई थी, तो आप ये समझ सकते हो कि assistant administrative reform commission news में रहा होगा। तो एक और क्वेश्चन पूछा जाता है, the first report of the administrative reform commission recommended the creation of Lokpal and Lokayukta in India. पहली जो होती है ए आर सी जो फर्स्ट है वो 1966 में बनती है, है ना, 70 में रिपोर्ट देती है। तो ये क्या इसमें जो सजेशन आती है, क्या उसमें लोकायुक्त और लोकाय लोकपाल के बारे में बात बोला गया है? बिल्कुल बोला गया है। जो फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन है उसमें टू टीयर मशीनरी बनाने की बात की गई है, Lokpal at the centre, Lokpal कहाँ पे? सेंटर में, और लोकायुक्त, लोकायुक्त कहाँ पे? At the rate at the state में, ठीक है। सो सिटीजन के ग्रीवांस को रिड्रेस करने के लिए ये रिकमेंड किया गया था फर्स्ट रिपोर्ट ऑफ एआरसी में। तो ये हमारा सही है। दूसरा क्या है, different articles under the constitution of India provide for setting up the Union Public Service Commission, the Planning Commission and the Vigilance Commission. अब आप इसमें ये समझ सकते हो कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में ये कह रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल है अलग-अलग, जिसमें UPSC की है, UPSC की क्रिएशन, प्लानिंग कमीशन की क्रिएशन और विजिलेंस कमीशन की। तो मैं आपको बता दूं आर्टिकल 314, आर्टिकल 3145 में, 315 में बताया गया है कि एक होनी चाहिए पब्लिक सर्विस कमीशन हर स्टेट के लिए और हर यूनियन के लिए, ठीक है। एक, एक यूनियन के लिए एक है ना, there shall be a public service commission for the union and a public service commission for each state. Her state के लिए होनी चाहिए पब्लिक सर्विस कमीशन। तो UPSC तो समझ में आ रहा है, बट ये बात कर रही है कि क्या प्लानिंग कमीशन के लिए एक अलग आर्टिकल है या विजिलेंस कमीशन के लिए? बिल्कुल नहीं। प्लानिंग कमीशन, प्लानिंग कमीशन जो है, जो अब नीति आयोग बन गया है, that's a non constitutional body है, ठीक है, संवैधानिक बॉडी है नहीं, संविधान में इसके बारे में कुछ नहीं लिखा गया है, है ना, नॉन स्टैट्यूटरी है। और सेंट्रल विजिलेंस कमीशन है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन की जो क्रिएशन हुई थी 1964 में हुई थी। जो हमने देखे थे पहले कि एक बनाई गई थी कमेटी, कौन सा, committee on prevention of corruption 1962, इन्होंने रिकमेंड किया था और इनके रिकमेंडेशन पे एक बनाई गई थी करप्शन को रिड्रेस करने के लिए 1964 में सेंट्रल विजिलेंस कमीशन सीवीसी, ठीक है। 2003 में पार्लियामेंट ने इनको स्टैट्यूटरी स्टेटस दे दिया था। ओके, तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, तो आपको ये हो गया गलत। इसमें बताया है कि आर्टिकल्स हैं डिफरेंट सीवीसी के और प्लानिंग कमीशन के और UPSC के, तो सिर्फ UPSC के आर्टिकल संवैधानिक बॉडी है, बाकी कोई नहीं है। So one is the answer. ये आपका एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, क्या है, मनी बिल पे क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है, money bill can be introduce in any house of the parliament. नहीं, आर्टिकल 110, आर्टिकल 110, आर्टिकल एक 110 कहता है कि मनी बिल जो होगा वो सिर्फ आपको लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाएगा। तो पहला चीज़ तो है कि मनी बिल जो होगा वो only introduce in the Lok Sabha, ठीक है। If any question arises whether a bill is money bill or not, the decision of the chairman of the public account committee is final. गलत बात है। अगर है ना इसमें डिसाइड करना है, है ना, तो संविधान में कहा गया है कि लोकसभा के जो स्पीकर होंगे, है ना, लोकसभा के स्पीकर अगर कोई बिल मनी बिल है या नहीं इसको डिसाइड करना होगा तो कौन होगा, फाइनल कॉल किसका होगा, ठीक है, वो होगा लोकसभा स्पीकर का। तो ये जो बताया कि पब्लिक अकाउंट कमेटी के जो चेयरमैन होंगे उसका डिसीजन फाइनल होगा, तो नहीं, स्पीकर का डिसीजन फाइनल होगा और वो decision can not be challenge in any court of law, ठीक है। तो दूसरा हो गया गलत।
अब क्या है, vote of credit enables a grant to be approved by the parliament in advance of the detailed examination of various demand presented to it. अब वोट ऑफ क्रेडिट क्या है? So vote of credit is the vote of credit क्या होता है, देखो अब इसमें दो चीज़ होती है वोट ऑफ क्रेडिट में, एक होता है वोट ऑफ क्रेडिट, अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, और एक होता है वोट ऑन अकाउंट, ठीक है। सो वोट ऑफ जो क्रेडिट होता है वो क्या होता है, ये वोट ऑफ क्रेडिट एक ग्रांट है फाइनेंशियल, है ना, जो आप इंडिया जो अर्जेंट फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट, जो कुछ अचानक से कुछ ऐसा हो गया है अर्जेंट में जिसके लिए आपको पैसे की ज़रूरत है, जिसकी डिटेल आप बजट में नहीं दिया हुआ है, है ना, जो या डिटेल में आप शेयर नहीं कर सकते, कुछ इंटरनल है, है ना, तो उसको बोलते हैं vote of credit. So vote of credit enables a grant to be approved by the parliament advance of the detail examination of various demand presented to it. मैंने पहले ही कह दिया कि ये एडवांस में जो बजट में इसकी मेंशन नहीं होती है, है ना, उसकी जो डिटेल होती है वो बजट में शेयर नहीं होती है। Clear? So vote on vote of credit समझ गए ना। वोट ऑन अकाउंट क्या होता है, जैसे मान लेते हैं कि गवर्नमेंट को, जैसे कि अगर फाइनेंशियल ईयर जो है सो मार्च में स्टार्ट है एक अप्रैल से, और अभी तक ग्रांट हुई नहीं है, है ना, एक अप्रैल से पैसे चाहिए, तो कुछ शॉर्ट टर्म के लिए अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के कुछ पैसे चाहिए कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से, तो वो वोट ऑन अकाउंट होता है, ठीक है। So that's a vote on account. तो ये एक भी नहीं सही है, ये लोकसभा में इंट्रोड्यूस होता है, और राज्यसभा का ये होता है कि आप राज्यसभा में भेजते हैं, राज्यसभा उसको रिजेक्ट नहीं कर सकते, रिकमेंड कर सकते हैं। अब वो रिकमेंडेशन को लोकसभा मान भी सकता है और नहीं भी मान सकता है, ठीक है। चौदह दिन के अंदर में अगर राज्यसभा कुछ उस पर नहीं बोलता है तो वो मान लिया जाएगा कि हाउस से ग्रांट हो गया, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement related to the Indian parliamentary system. Indian parliamentary system के बारे में क्या सही है? पहला है, ओके, सो इसका कोई भी सही नहीं है था, ठीक है। पहला क्या है इसमें, if forty or more members support the adjournment motion only then the related matter can be taken up for discussion. तो पहले आपको पता होना चाहिए कि एडजर्नमेंट मोशन होता क्या है। सो एडजर्नमेंट मोशन जो होता है वो सिर्फ लोकसभा में लाया जा सकता है, ठीक है। To draw the attention of the house to कोई अगर अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस है, है ना, definite matter of urgent public public importance, तो लोकसभा में इसको अटेंशन हाउस को ये करने के लिए कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट मैटर है, तो एडजर्नमेंट मोशन लाई जाती है। अब इसमें क्या है कि इसमें पचास मेंबर का सपोर्ट चाहिए कम से कम, so it needs the support of fifty members. तो यहाँ जो फोर्टी लिखा हुआ है तो ये हो गया गलत, तो पहला हो गया गलत। इसके बाद इसकी जो डिस्कशन होती है वो कम से कम ढाई आवर की डिस्कशन होती है, ठीक है। Under the adjournment motion even a sub judice matter can be taken up for discussion. नहीं, अगर आपको सब जुडिस मैटर जो है एडजर्नमेंट मोशन में, जैसे मान लेते हैं कोई पब्लिक इंपॉर्टेंस की बात तो है बट वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में वो बात चल रही है, ठीक है ना, तो कोर्ट में है तो उसकी डिस्कशन इसमें नहीं किया सकता क्योंकि फैसला ही नहीं हुआ है, तो इस पर आप डिस्कशन नहीं कर सकते हो। Under article 112 of the constitution of India, the union finance minister causes to be laid before both the houses of party parliament an annual financial statement for each financial year. मतलब कह रहा है इसमें कि आर्टिकल 112 कहता है कि जो फाइनेंस मिनिस्टर है, वित्त मंत्री जो हैं, वो दोनों हाउस में एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट हर साल रखेंगे। ये आपको गलत है क्योंकि आर्टिकल 112 में बात तो की गई है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, लेकिन उसमें लिखा हुआ है कि the president shall in respect of every financial year, president her financial year में, है ना, जो रिपोर्ट होगी वो दोनों हाउस ऑफ पार्लियामेंट में, है ना, वो किस चीज़ की रिपोर्ट होगी, annual financial statement, both the estimated receipt, है ना, एंड रिसिप्ट और एक्सपेंडिचर दोनों का जो एस्टिमेटेड कि हमको इतना पैसा मिलेगा और इतना हम खर्च करेंगे, है ना, इस ईयर में, ठीक है, तो उसको बोलेंगे एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, और वो प्रेसिडेंट जो है दोनों हाउस में रखता है। तो ये हमारा फाइनेंस मिनिस्टर होगा नहीं, तो इसका मतलब इसके जो आंसर होंगे वो अगेन नन होंगे, कोई भी सही नहीं है, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है, यहाँ से सबको समझ में आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है हमारा, which one of the following statement is not correct, तो कौन सा सही नहीं है। अब इसमें क्या है कि अब आप देखते हैं क्या है। The special marriage act 1954 extends to all the states and union territories of India, ठीक है। सो स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 जो था, an act to provide a special form of marriage in certain case for the registration of such and certain other marriages and for divorce. Marriage और डाइवोर्स के लिए एक बनाया गया था, है ना, ठीक है, और ये पूरे इंडिया में वैलिड था, तो ये हमारा सही है। The Hindu marriage act 1955 applies to Buddhist, Jainas and Sikhs in addition to Hindu. Hindu marriage act 1955 है वो किसके किससे पे अप्लाई है, तो ये जो है लिंगायत पे भी है, वीर शैवा पे है, है ना, ब्रह्म समाज, प्रार्थना समाज, आर्य समाज के जो फॉलोअर हैं उन पे भी होती है, बुद्धिस्ट, जैन, सिख सब पे ये एप्लीकेबल है अपार्ट फ्रॉम हिंदू, ठीक है। मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी और ज्यू पे ये नहीं है एप्लीकेबल, तो ये हमारा सही है। The Hindu succession act 1956 recognizes the right of women to inherit property of an Intestate equally with men, ठीक है। सो हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 जिसको बाद में अमेंडेड किया गया था 2005 में, लेकिन जब ये क्वेश्चन बनी थी उस समय विमेन को इक्वली पावर नहीं थी। सो 2005 में इसको क्या किया गया था, यही बात चल रही थी, न्यूज में थी, इसलिए ये क्वेश्चन आया होगा कि हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 को अमेंड करके ये किया गया था कि डॉटर्स के भी इक्वल राइट है, है ना, फादर की प्रॉपर्टी में। क्लियर? तो यहाँ पे 90 इस समय नहीं थे, अब हो गया है, तो अब के क्वेश्चन के अनुसार से ये सही है। Muslim, Christian and Parsis in India have no adoption law and can take a child under the Guardian and Wards Act 1890 only under foster care. ये बात सही है, जो मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, पारसी है, ज्यू है, ये इनकी जो एडॉप्शन लॉ होती है, है ना, बच्चों की, है ना, वो गार्जियन एंड वार्ड एक्ट 1890 से क्या होता है, रेगुलेट होता है, ठीक है। और क्योंकि ये जो फॉर्मल एडॉप्शन है ये नॉट अलाउड इन इस रिलीज इन रिलीजनों में अलाउड नहीं है। हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, जैन और बाकी जो भी हिंदू वाले हैं, ब्रह्मो प्रार्थना आर्या, इनकी होती है Hindu adoption and maintenance act 1956 से एडॉप्शन मेंटेन होती है। होप आपको समझ में आएगा। तो इसमें सारे सही है, ठीक है। अगर नॉट करेक्ट पूछा है तो ये चूंकि 2004 का क्वेश्चन था, एट दैट टाइम यहाँ पे विमेन को पावर नहीं थी इक्वली, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि consider the following statements. An amendment of the constitution of India can be initiated by the introduction of a bill for the purpose in Lok Sabha only. अब ओनली है, बहुत सावधान रहना है कि सिर्फ लोकसभा में नहीं। आर्टिकल 368 ये कहता है कि दो तरह की अमेंडमेंट हो सकती है, कि स्पेशल मेजोरिटी से हो सकती है, पार्लियामेंट स्पेशल मेजोरिटी से कर दे, या दूसरा क्या कर सकता है, स्पेशल मेजोरिटी पार्लियामेंट से पास करे और हाफ ऑफ द स्टेट, है ना, जितनी भी स्टेट हैं उसके हाफ ऑफ द स्टेट कम से कम रेटिफाई करे उसको कि चलो ये जो है वो सही है। अब क्या है कि the amendment of the constitution जो होगा वो किसी में भी हाउस में आप बिल ला सकते हो, लोकसभा या राज्यसभा, है ना। तो लोकसभा या राज्यसभा दोनों में ला सकते हैं, तो ओनली लोकसभा जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंडमेंट में ये गलत है। क्लियर? तो ये पहला हो गया गलत, तो पहला गलत हो गया तो आंसर टू ओनली, ठीक है। बट अब UPSC ऐसे ऑप्शन हटा रहे हैं तो आप अब सारे पढ़े। A bill providing for the formation of new states and for the alteration of boundaries और name of the existing states in India can be introduced in the parliament only on the recommendation of the president of India. ये हमारा आर्टिकल 3 कहता है। आर्टिकल 3 कहता है कि अगर नया स्टेट बनाना हो, किसी स्टेट की बाउंड्री को अल्टर करना हो या नेम स्टेट की चेंज करनी हो, है ना, अगर ऐसा करना होगा तो कोई भी बिल आपको किसी भी हाउस में लेके जा सकते हो, लेकिन आपको प्रेसिडेंट का पहले आपको रिकमेंडेशन चाहिए होगा, है ना। और अगर प्रेसिडेंट को जैसे किसी का अगर नेम चेंज करना होगा, जिसकी एरिया किसी स्टेट के इफेक्ट हो रही है, बाउंड्री इफेक्ट हो रही है, तो प्रेसिडेंट क्या करेगा, जो स्टेट लेजिस्लेचर है वहाँ पे भेजेगा, है ना, कि भाई आपके क्या व्यू है। वो व्यू बाउंड नहीं होगा बट वो भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये आर्टिकल थ्री है, तो सेकेंड वाला सही है। In India bill seeking to amend the representation of states in parliament has to be passed by a simple majority of both house of parliament, ठीक है। इंडिया में अगर मान लीजिए कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ स्टेट, ठीक है ना, मैंने कहा था कि दो तरह की अमेंडमेंट होती है, एक तो स्पेशल मेजोरिटी पार्लियामेंट की हो जाए, बात खत्म हो गई, so special majority of parliament की हो गई, बात खत्म। दूसरी होती है कि स्पेशल मेजोरिटी तो होती है पर रेटिफाई होती है, जहाँ पे स्टेट की बात, हित की बात होती है, तो स्टेट के आधे state, half of the state की रेटिफिकेशन की भी ज़रूरत होती है, है ना। जैसे जीएसटी है, है ना, उसमें स्टेट और सेंटर दोनों को पैसे मिलने वाले थे, तो उसमें रेटिफिकेशन ऑफ स्टेट की भी ज़रूरत थी, तो सिंपल मेजोरिटी से सिर्फ नहीं होगा, ठीक है। तो थर्ड गलत हो गया और टू ओनली। सिंपल मेजोरिटी से पास होने के बाद रेटिफिकेशन भी ज़रूरत है, मतलब वहाँ पे हर स्टेट लेजिस्लेचर में भी पास होना चाहिए। ये आपको एक्सप्लेनेशन है, इसमें सब कुछ लिखी हुई है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is the correct statement. The term of Lok Sabha can be extended by the parliament for a period. कितने दिनों के लिए कर सकते हैं? तो हमने ये पढ़ा है कि अगर नेशनल इमरजेंसी होती है तो लोकसभा की जो टर्म है वो एक साल मैक्सिमम एट अ टाइम है ना। So not exceeding one year at a time during proclamation of emergency but not exceeding in any case a period of six month after the proclamation of emergency has ceased to operate. मतलब एक बार में एक साल के लिए बढ़ा सकते हैं, फिर आपको बढ़ाना है तो आप एक साल के लिए बढ़ा सकते हो, है ना। अब इसमें क्या है, लेकिन एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है कि जैसे मान लेते हैं कि इमरजेंसी खत्म हो गई तो उसके छः महीने तक आप छः महीने के बाद आप नहीं बढ़ा सकते हो, मतलब उसके विद इन सिक्स मंथ आपको क्या करना है, इलेक्शन कराने हैं। जैसे जिस दिन आपकी इमरजेंसी खत्म हो गई, प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी खत्म हो गई, तो उसके छः महीने के अंदर, है ना, आपको इलेक्शन करानी है, क्योंकि ये जो एक्सटेंशन है वो छः महीने से ज़्यादा बढ़ेगा ही नहीं, ठीक है ना। आप जब एंड हो जाएगी तो ठीक है। फिफ्थ लोकसभा का दो बार बढ़ाई गई थी, है ना, फिफ्थ लोकसभा को दो बार बढ़ाई गई थी। क्या बढ़ाया गया था? टेन्योर, है ना। ये आपका एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, the Indian parliament is not sovereign and the legislation passed by it is subject to judicial review. बिल्कुल सही है, आपकी जो जो पार्लियामेंट, सोवरेन का मतलब हो गया कि जो पार्लियामेंट बोलेगा वही होगा, ऐसा तो है नहीं, ये ब्रिटिश में है, है ना। तो इंडियन पार्लियामेंट सोवरेन नहीं है और इसकी जो भी लेजिस्लेशन पास होती है वो जुडिशियल रिव्यू के जा सकती है, कोर्ट में जा सकते हैं, है ना। और जुडिशियल रिव्यू क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में एग्जामिन करता है कि जो लॉ पास किया गया है पार्लियामेंट के द्वारा वो सही है कि नहीं है, है ना, ठीक है। In India the fundamental rights and directive principle of state policy are enforceable by the court. ये तो बेसिक क्वेश्चन है कि फंडामेंटल राइट वो इन्फोर्सेबल है, लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल जो है वो इन्फोर्सेबल नहीं है, तो दोनों इन्फोर्सेबल है, ये गलत हो गया। So one only is the answer. ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, who among the following are the Bharat Ratna, किनको किनको भारत रत्ना इसमें से मिला है। अब इसमें जो है आपको अमर्त्य सेन को मिला है, अमर्त्य सेन को मिला है, गुलजारी लाल नंदा को मिला है, स्वामीनाथन को नहीं मिला है और सत्यजीत रे को मिला है, ठीक है। तो ये तीन को मिला है, वन टू एंड फोर। वैसे मैंने पूरी लिस्ट बना दी है कि किसको किसको मिला है, आप इसमें देख सकते हैं, ठीक है। इंदिरा गांधी, जाकिर हुसैन, मदर टेरेसा, है ना, विनोबा भावे, नेल्सन मंडेला, राजीव गांधी, है ना, मोरारजी देसाई, बी आर अंबेडकर, गुलजारी लाल नंदा को मिला है, सत्यजीत रे को मिला है और अमर्त्य सेन को मिला है, ठीक है। तो ये उस समय के क्वेश्चन ही तो 2000 से पहले वाले पूछे गए थे। अभी जो मिला है प्रणब मुखर्जी हो गए, भूपेन हजारिका, नानाजी देशमुख, मदन मोहन मालवीय, अटल बिहारी वाजपेयी, है ना, ये सब लेटेस्ट में है, सचिन तेंदुलकर, लता मंगेशकर, भीमसेन जोशी, ठीक है। तो आप इसको भी देख के जाएंगे। अगला क्वेश्चन है दिल्ली के बारे में क्वेश्चन है, the chief minister of Delhi is appointed by the president of India. Chief minister of Delhi किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट की जाती है, बिल्कुल सही है। On the advice of the lieutenant governor the president of India appoints the chief minister of Delhi, तो ये सही है। The Delhi police and municipal corporation of Delhi do not come under the administrative purview of the Delhi government, बिल्कुल सही है। दिल्ली पुलिस आप देख रहे होंगे दिल्ली में हमेशा पार्टी रोती रहती है कि हमारे पास पुलिस नहीं है, है ना। सो दिल्ली पुलिस ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में है। So Delhi police and municipal corporation of Delhi do not come under the administrative purview of the Delhi government, तो ये भी सही है। सो आंसर इज बोथ, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, the legislative assembly of a state can not have more than 450 से ज़्यादा सीट नहीं हो सकता है और 50 नंबर से ज़्यादा नहीं, not less than 50 members chosen by direct election from territorial constituency. तो इसमें क्या है कि किसी भी स्टेट, इसमें पूछा जा रहा है कि जो स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली होती है विधानसभा में साढ़े चार सौ से ज़्यादा आप मेंबर्स नहीं कर सकते हो और 50 मेंबर से कम नहीं होने चाहिए, साढ़े चार सौ से ज़्यादा नहीं, बट ये डाटा गलत है। टोटल जो स्टेट लेजिस्लेचर 500 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 60 मिनिमम हो सकते हैं, 60 से कम नहीं। इससे कम है तो फिर अमेंडमेंट करनी पड़ेगी। जैसे अगर मान लीजिए पुडुचेरी हो गई, गोवा, सिक्किम, मिजोरम, है ना, ये सब में अगर 60 से कम है, है ना, तो पार्लियामेंट के एक्ट के बाद हुई है, है ना। तो 500 मैक्सिमम हो सकते हैं और 60 मिनिमम मेंबर होने चाहिए। इससे कम करने हैं तो पार्लियामेंट में एक एक्ट ला करके आपको कर सकते हो। The number of members of legislative council of a state can not exceed one third of the total membership of the legislative assembly of that state subject to a minimum of 40। अब होते हैं स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, विधान परिषद होती है कहीं पे, बिहार में है, है ना, और भी जगह कहीं पे है, है ना। तो वहाँ पे जब स्टेट महाराष्ट्र में है, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल जो होगा वहाँ पे स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल में जो जितनी भी स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के विधानसभा में जितने मेंबर है उसके थर्ड, है ना, से ज़्यादा नहीं हो सकता है। So can not be more than one third of the membership of the state legislative assembly. However उसकी जो साइज होगी वो 40 से कम भी नहीं होनी चाहिए, है ना। तो मिनिमम 40 तो होनी ही चाहिए, है ना। वन थर्ड 40 या वन थर्ड, है ना, जो भी ज़्यादा होगा, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, टू ओनली। ये पहला गलत हो गया, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है दादरा एंड नगर हवेली, है ना, Dadra and Nagar Haveli which merged with the Indian Union in 1961 were ruled by the पुर्तगाली, है ना। तो क्या ये सही है? ठीक है। अब इसमें क्या है कि 1954 में, ठीक है ना, आ, पुर्तगाली से ये टेरिटरी ले ली गई थी 1954 में, ठीक है। और 1954 से 1954 से 1961 तक जो दादरा नगर हवेली था, और वो इंडिया का सपोर्ट तो था, लेकिन 1961 में 1954 से 61 तक आउट, मतलब कि बाहर से सपोर्ट था इंडिया का, ठीक है। अब पुर्तगाली से ले लिए थे और बाहरी बाहर से जो है Indian government, Republic of India इसको सपोर्ट कर रहा था। लेकिन 1961 में क्या हुआ, it was merged into India और यूनियन टेरिटरी बन गया। तो आप ये जो आपका पहला है वो सही आप मान सकते हो, ठीक है। बात तो हो गई थी 1954 में ही कि चलो भाई आप हम यूनि आपको जो है सो लोकल सपोर्ट्स वगैरह से 1954 में ही डिसाइड हो गया था कि पुर्तगाली जो है इंडियन गवर्नमेंट को दे देगी। लेकिन चौवन से इकसठ तक में दादरा और नगर हवेली क्या हुआ था, उसके ही पास रही थी, है ना, ठीक है। अब सिर्फ भारत जो है Republic of India outside support कर रहा था कि ठीक है। Both Pondicherry and Chandernagore were ruled by the French. Chandernagore जो होगा पौंडीचेरी के अंदर में था, है ना, और ये फ्रेंच पोजीशन में थे, फ्रेंच के अंदर में चंदेर नगर थे, है ना, ये वेस्ट बंगाल में है। Goa got its freedom in 1961। बिल्कुल जो गोवा है वो दिसंबर 19 1961 को पुर्तगाली से इनको आज़ादी मिली थी। तो ये तीनों हमारा सही है, ओके।
अगला क्वेश्चन है, अब बैटल्स हैं, अब हम लोग हिस्ट्री सेक्शन पे आ गए हैं, सो पॉलिटी खत्म हो गई, now we move on history section. तो बैटल है और किसके किसके बीच में हुई थी ये हम लोग बात करते हैं। सो बैटल ऑफ चौसा, तो बैटल ऑफ चौसा होती है 26 जून पंद्रह सौ उनचालीस को। फिर बैटल ऑफ घाघरा कब होती है? 6 मई पंद्रह सौ उनतीस को, 29 है ना। बैटल ऑफ खानवा मार्च 17 1527 को होती है। और बैटल ऑफ टेलीकोटा ये 1565 को, 23 जनवरी 1565 को होती है बैटल ऑफ तलीकोटा। अब किसके किसके बीच में होता है? जो बैटल ऑफ चौसा होता है वो हुमायूं एंड शेरशाह के, शेरशाह के बीच में होता है। सो ए का 2 हो गया। बैटल ऑफ घाघरा हुमायूं और शेरशाह के बीच में होता है और कौन जीतता है? शेरशाह जीतता है। बैटल ऑफ घाघरा किसके किसके बीच में होता है? सुल्तान महमूद लोदी जो अफगान के शासक थे, जो बिहार में शासन करते थे, और बाबर के बीच में होती है बैटल ऑफ घाघरा, है ना। So Babur and Afghan of Bihar. Mahmud Lodi है ना, उसको हेल्प कौन करता है? बंगाल के नुसरत शाह भी। बैटल ऑफ घाघरा में बिहार के महमूद लोदी को बंगाल के कौन सुल्तान जो थे नुसरत शाह भी हेल्प करते हैं इसमें। इसके बाद battle of Khanwa. So battle of Khanwa जो 1527 में होती है वो तैमूरी फोर्स और बाबर के बीच में होता है। बा, सॉरी बाबर और राजपूत जो भी थे, राजपूत के जितने भी थे कॉन्फेडरेसी और भी बाकी जो राजपूत राजा थे, जिनकी हेड कौन थे? राणा सांगा, राणा सांगा ऑफ मवार। तो बाबर और राजपूत के बीच में होती है ये तो पता है, लेकिन बाबर में आ, राजपूत में कौन होते हैं? राणा सांगा। राणा सांगा होते कहाँ के हैं? मेवाड़ के। बैटल ऑफ तलीकोटा ये विजयनगर एम्पायर के बीच में और डेक्कन सल्तनत के बीच में होती है लड़ाई। So Vijayanagar rulers and the Deccan Sultanate के बीच में ये लड़ाई होती है। तो ये आपको आंसर हो गया सी, और इसकी एक्सप्लेनेशन दी हुई है बहुत अच्छी तरह से, आप इसको पढ़ सकते हो। अगला क्वेश्चन है, when Akbar besieged the fort of Chittor, Chittor को फोर्ट लिया था, who among the following defended it for चार महीने तक कौन लड़ा था? सो, अकबर जो है अपनी एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी में, मतलब कि एक्सपेंशन करना है अपने साम्राज्य को, वो ठीक है ना, वो सिसोदिया के कैपिटल है ना, सिसोदिया के कैपिटल चित्तौड़ को अक्टूबर पंद्रह सौ सड़सठ में उसको अपने अंदर में सीज कर लेता है। सिसोदिया के रूलर उस समय कौन होते हैं? राणा उदय सिंह, राणा उदय सिंह, ठीक है। सो राणा उदय सिंह एकदम पहाड़ों में चले जाते हैं, माउंटेनियस पे जो बना के रखते हैं ऊंची जगह पे, ठीक है ना, वो और उनके वॉर जो काउंसिल होते हैं, जो सेनाध्यक्ष वगैरह होते हैं, वो एडवाइस करते हैं कि आप वहाँ चले जाइए, है ना, और जो पूरी आपकी फोर्ट होती है किला, उसकी जो निगरानी दे दी जाती है वो दी जाती है जयमाल राठौर। अब ये जयमाल राठौर चार महीने तक लड़ते हैं, है ना, चार महीने ओवर फोर मंथ लड़ते तो हैं, और उसके बाद वो बैटल में डेथ कर जाते हैं, है ना।
ठीक है, सो 1568 में, तो so Jaimal is the answer. So when Akbar besieged the fort of Chittor, who among the following defended for 4 month? 4 महीने तक कौन डिफेंड किया था? Jaimal. These are the explanation. अगला क्वेश्चन है, which one of the following statement is not correct? कौन सा इसमें सही नहीं है? Lord Wellesley set up the first 3 Indian university. 3 Indian university बनाई जाती हैं और कहाँ कहाँ? कैलकाटा, कैलकाटा, मद्रास एंड बॉम्बे। कब बनाई जाती है? 1857 में। और इस समय गवर्नर जनरल कौन होते हैं? कैनिंग। ठीक है, तो लॉर्ड वेलेस्ली ये सही नहीं है, तो आंसर क्या हो गया? नॉट पूछ रहा है तो यही होगा। Lord Dalhousie introduce telegraph in India, बिल्कुल सही है, है ना। लॉर्ड डलहौजी पहला टेलीग्राफ कहाँ से? अगेन कैलकाटा से आगरा तक टेलीग्राम अठारह सौ तिरपन चौवन में, है ना, 53-54 में ये लॉर्ड डलहौजी ने स्टार्ट किया था। Lord Ripon introduce a system of local self government both for towns and countryside area. बिल्कुल, लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बिरासी में स्टार्ट किया था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट, ठीक है, in the towns and country villages. Lord Curzon presided over Delhi Darbar of 1903। अब होती है दिल्ली दरबार, टोटल 3 बार दिल्ली दरबार होती है, 1870 में, 1903 में और उसके बाद 1911 में भी दिल्ली दरबार होती है। और जो दिल्ली दरबार 1903 थे, उस समय जो वायसराय थे जिन्होंने प्रिसाइड किया था वो कौन थे? लॉर्ड कर्जन। तो ये भी सही है, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is the correct chronological sequence of the given dynasty of Delhi Sultanate. Delhi सल्तनत की डायनेस्टी के बारे में बात किया जाता है। तो आप हिंदी में अगर बात करें तो हो गया गुलाम वंश पहले होती है, स्लेव डायनेस्टी, है ना, है ना। इसके बाद खिलजी, है ना, तुगलक, ठीक है, इसके बाद सैयद, इसके बाद लोदी। तो ये गुलाम वंश, खिलजी, है ना, तुगलक, सैयद, लोदी, ये क्रोनोलॉजी है। ये 1206 तक, 1206, ये 1290, ये 1320 के आसपास, ये 1414 और ये 1526 तक, जब पानीपत की युद्ध होती है लोदी और बाबर के बीच में, ठीक है ना, तो लोदी डायनेस्टी 1526 में ख़त्म हो जाती है, है ना। सो, उम, क्या हो जाएगा? गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। तो आंसर क्या हो जाएगा? खिजली, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। क्लियर।
ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है according to the Mountbatten plan. अब माउंटबेटन प्लान क्या था? माउंटबेटन प्लान आती है कब? जून, थर्ड जून, है ना, थर्ड जून 1947 को होती है माउंटबेटन प्लान आती है। इसको हम लोग थर्ड जून प्लान भी बोलते हैं, इसको हम लोग प्लान बाल्कन भी बोलते हैं, प्लान बाल्कन भी बोलते हैं, ठीक है। और इन्होंने कहा था इसमें कि इंडिया और पाकिस्तान को, इंडिया को दो भाग में डिवाइड कर देना है, इंडिया एंड पाकिस्तान, ठीक है। इसके बाद इन्होंने कहा कि प्रिंसली स्टेट जो होंगे, जो राजा वाले स्टेट है, उनको अपना मन, वो अपने मन का करेंगे, उनको इंडिया में ज्वाइन होना है या पाकिस्तान का, या उसको इंडिपेंडेंट रहना है, तो उनको छोड़ दिया। 15 अगस्त 1947 को डेट फिक्स किया गया था, है ना, कि इंडिया और पाकिस्तान को पावर दे दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर जो थे, है ना, नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस जो थे, उसमें आ, एक रेफरेंडम होगा, है ना, कि उनको किसको ज्वाइन करना है। अब हम लोग ऑप्शन पढ़ते हैं। The union of India and Pakistan were to be granted freedom not later than June 1948। तो ये थर्ड जून नाइन माउंटबेटन ने कहा था कि आ, हम थर्ड जून आ, ये क्या कहते हैं, 15 अगस्त 1947 तक दे देंगे, डेट फिक्स किया था। तो ये हमारा हो गया गलत। The legislative assembly of Sindh was to decide whether it wanted to join the constituent assembly of India और नॉट। बिल्कुल जितने भी राजा वाले थे वो प्रिंसली स्टेट, उनको बताया गया था कि आपको मन है इंडिया में ज्वाइन कीजिए, नहीं तो पाकिस्तान में, नहीं तो इंडिपेंडेंट रहिए, तो ये सही था। Balochistan was to decide whether it wanted to stay with the Indian Union और बिकम सेपरेट। बेसिकली बालूचिस्तान से ऐसा कुछ पूछा नहीं गया था। बालूचिस्तान जो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर जो प्रोविंस था वहाँ पे रेफरेंडम हुई थी, तो ये तो बालूचिस्तान की गलत हो गई, तो द आंसर इज 2 ओनली, ठीक है। तो सिंध की लेजिस्लेटिव असेंबली 1954 में ये वोट किया था, है ना, और वो आ, पाकिस्तान में चला गया था, तो वो ये सही है दूसरा, बाकी सब गलत है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, why did Motilal Nehru and Chittaranjan Das form a separate group known as Swaraj party within Congress के अंदर में मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने क्यों स्वराज पार्टी की स्थापना की थी? तो आपको पता होगा कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने स्वराज पार्टी बनाई थी, जिनको कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी भी बोलते थे। कब बनाई थी? 1923 में, ठीक है। अब क्यों बनाई थी? They were not satisfied the progress made by the Congress in achieving Swaraj. Swaraj को अचीव करने में जो कांग्रेस से, से वो संतुष्ट नहीं थे। It was their reaction to Mahatma Gandhi sudden decision to suspend the non cooperation. बिल्कुल सही है। हुआ क्या था कि महात्मा गांधी जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को आ, बंद कर दिया था 1922 में, चौरी चौरा जो हत्याकांड हुई थी उसके कारण से। अब चौरी चौरा हत्याकांड से ये हो गई थी। अब बहुत सारे कांग्रेस के बीच में ही आ, लड़ाई होने लगी, है ना, कि इस आपको बॉयकॉट को कंटिन्यू रखना चाहिए, है ना, लेजिस्लेचर की जो बॉयकॉट है उसको कंटिन्यू रखना चाहिए। कुछ लोग ऐसे थे जो बोलना चाहिए नहीं नहीं इलेक्शन लड़ना चाहिए और पार्टिसिपेट करना चाहिए लेजिस्लेचर में, है ना। तो अब इसमें दो गुट बट गई थी, एक थी प्रो चेंजर और नो चेंजर, ठीक है ना। तो ये नाइनटीन ट्वेंटी थ्री में एक रेजोल्यूशन पास होती है, है ना, कांग्रेस की गया सेशन होती है 1922 में, वहाँ पे रिजोल्यूशन एक पास होती है कि पार्लियामेंट में इंटर करे या ना करे, ठीक है, मतलब कि आप इलेक्शन लड़ करके पार्लियामेंट में जाए या ना जाए, है ना, लेकिन वो रिजेक्ट हो जाता है। तो जो बाकी जो मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास है ना, उन्होंने अपनी स्वराज पार्टी बना दी कांग्रेस को छोड़ करके, ठीक है। मोतीलाल नेहरू जो थे उसमें सेक्रेटरी थे, चितरंजन दास जो है सो प्रेसिडेंट थे, है ना, और उसमें और भी लोग थे जैसे एन सी केलकर थे, है ना, एन सी केलकर थे, शहीद हुसैन थे, सुहरावादी, शहीद हुसैन शहीद सुहरावादी, सुभाष चंद्र बोस, ये सब जो है सो प्रोमिनेंट फिगर इसमें थे, ठीक है ना। प्रो चेंजर और नो चेंजर, जो चाहते थे चेंज और जो नहीं चाहते थे, बोले जैसा चल रहा है वैसा चल रहे हैं, तो ठीक है, ये आपका एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, in the year 1919 what was the reason for Mahatma Gandhi to warn the viceroy that a country wide satyagraha would be launched. उन्नीस सौ उन्नीस में, उन्नीस सौ उन्नीस में क्यों महात्मा गांधी ने कहा था कि भाई अगर आप इसको सुधारो नहीं तो हम पूरे देश में सत्याग्रह लॉन्च करेंगे। होती है छः, तो 6 अप्रैल 1919 को महात्मा गांधी रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में ये सत्याग्रह, नॉन वायलेंट सत्याग्रह स्टार्ट करते हैं, six of April nine nineteen nineteen में। अब इसमें क्या है, क्यों इन्होंने वार्न किया था, ये चाहते थे कि गवर्नमेंट जो है रॉलेट एक्ट को आ, जल्दी से क्या करे, विड्रॉ कर ले, बट वो करता नहीं है। तो फिर 6 अप्रैल 1919 में महात्मा गांधी रॉलेट एक्ट के अगेंस्ट में, ये सत्याग्रह ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, है ना, वो नॉन वायलेंट सत्याग्रह स्टार्ट करते हैं। और इस समय जो वायसराय होते हैं वो कौन होते हैं, लॉर्ड चेम्सफोर्ड, है ना, ठीक है। तो he wanted the government to withdraw the Rowlatt Act immediately, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला question, who among the following introduced the celebration of Ganesh Chaturthi and Shivaji festival to bring the Indian society together and inspire patriotic feelings among the people? कौन थे जो गणेश चतुर्थी और आ, क्या कहते हैं शिवाजी फेस्टिवल आ, जैसे त्यौहार को लाया था कि लोगों को एक साथ, इंडियन सोसाइटी को, समाज को एक साथ लाने के लिए और देशभक्ति की फीलिंग जगाने के लिए स्टार्ट किया था। तो ये कौन थे? नाइन, 1895 में इन्होंने स्टार्ट किया था। किसने? बाल गंगाधर तिलक। इन्होंने शिवाजी फेस्टिवल स्टार्ट किया था 1895 में, है ना, और 1894 में स्टार्ट किए थे गणपति फेस्टिवल, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, ये आपको हिस्टोरिकल साइट्स है और स्टेट है, किस स्टेट में है वो बात करनी है। तो पहला है सोर टेम्पल। अब सोर टेम्पल मैं आपको थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन इसके बारे में दे दूं, ये राज सिम्हा ने बनाया था। राज सिम्हा, राज सिम्हा ने, है ना, वो नरसिम्हा टू, नरसिम्हा नरसिम्हा टू ने बनाया था 700 से 728 सी के। और ये कहाँ के थे? पल्लवा डायनेस्टी, है ना, पल्लवा के लोग थे। द्रविडियन स्टाइल में ये बनाया गया था ममल्लपुरम तमिलनाडु में। शोर टेम्पल ममल्लपुरम तमिलनाडु में पल्लवा डायनेस्टी ने बनाया था, द्रविडियन स्टाइल में बनाया था। और बनाया था किसने था? राजसिम्हा ने। भीमबेटका, अब भीमबेटका जो है रॉक शेल्टर्स है, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। आर्क मेसोलिथिक पीरियड और पैलियोलिथिक पीरियड के रॉक्स आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं। इसके बाद है केशवा टेम्पल या होयसाल मॉन्यूमेंट्स। सो केशवा, चिन्ह केशवा टेम्पल इसको बोलते हैं, जिसको केशवा टेम्पल भी बोलते हैं। ये वैष्णव हिंदू टेम्पल है, आ, कावेरी नदी के किनारे में है। कहाँ पे है? सोमनाथपुरा कर्नाटक में। तो सोमनाथपुरा कर्नाटक में है, कावेरी नदी के किनारे हैं, है ना। और ये बारह सौ अंठावन में बनाई गई थी, बारह सौ अंठावन में बनाई गई थी आ, सोमनाथ दंडनायक के द्वारा, है ना। जो सोमनाथ दंडनायक कौन था? होयसाल किंग जो नरसिम्हा टू थे उसके जनरल थे, ठीक है। इतना इन्फॉर्मेशन मिल गई आपको। हम्पी जो सिटी ऑफ रुइंस इसको बोलते हैं, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी है। और हम्पी जो है ये किस नदी के किनारे है? तुंगभद्रा रिवर के किनारे, तुंग तुंगभद्रा रिवर के किनारे हैं, है ना। और ये आंध्र प्रदेश और इसके कर्नाटका के बॉर्डर पे है, है ना। One minute, I did some mistake somewhere. Okay, so Andhra Pradesh और कर्नाटका के बॉर्डर के पास में है। और हम्पी जो है वो कैपिटल सिटी जो था विजयनगर एम्पायर का, है ना, कैपिटल सिटी था। तो हम्पी भी कर्नाटका में, तो इसके भी आंसर होंगे कम। तो आप देख लीजिए, इसमें ऐसे भी क्वेश्चन आते हैं जिसमें एक ही ऑप्शन दो क्वेश्चन दो दो जगह के हो सकते हैं। सो ए का टू, बी का फोर, सी का वन एंड डी का भी one. So the answer is B, ठीक है। ये एक्सप्लेनेशन है आपको। अगला क्वेश्चन है आपको कि वर्ल्ड वार दो के समय में, during the world war two, Indian soldiers fought heroically, मतलब एकदम बढ़िया से लड़े थे, in the battle of Monte Cassino. So no bat of, तो पूछ रहा है कि मोंटे कैसिनो जगह है कहाँ। So battle of Monte Cassino जो हुई थी कब हुई थी? 1944 में होती है बैटल ऑफ मोंटे कैसिनो। इसको बैटल ऑफ रोम भी बोलते हैं या बैटल फॉर कैसिनो भी बोलते हैं, है ना। ये चार मिलिट्री असॉल्ट्स हुए थे, है ना, made by the allies against, किसके अगेंस्ट में? जर्मन फोर्स के अगेंस्ट में। कहाँ पे हुआ था? इन इटली, ठीक है। So the answer is Italy. ये आपको लिखी हुई एक्सप्लेनेशन। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is the correct chronological sequence of the given bhakti saints. अब इसमें क्या होगा? गुरु नानक, तुलसीदास, रामदास और तुकाराम। अब गुरु नानक जो थे वो मैं अगर बताऊं कि गुरु नानक जो थे वो चौदह सौ उनहत्तर, सो गुरु नानक चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ उनचालीस। तुलसीदास जो थे, तुलसीदास पंद्रह सौ तैंतालीस।
से 1623, ठीक है। तुकाराम जो थे, तुकाराम वो 1608 से सोलह सौ उनचास, और जो रामदास थे वो अठारह सौ चौरासी से 1963। तो आपको क्रोनोलॉजी पहले ही मिल गई, कौन? गुरु नानक, तुलसीदास, रामदास, तुकाराम, रामदास। अब इसमें एनसीईआरटी के बुक से है कि आप देख लो, गुरु नानक है ना, इसके बाद आपको ये तुकाराम, ये रामदास, ठीक है, तो ये सारे जो थे, और ये तुलसीदास। तो ये एनसीईआरटी से क्वेश्चन भी आते हैं। अगला क्वेश्चन है, अब असर्शन रीजन के क्वेश्चन है, दोनों सही है, एक सही है, एक दूसरे का एक्सप्लेनेशन है, तो ये देख रहे हैं हम लोग। During the British rule the Congress ministers resigned in 1939 in all the provinces where they were in office. बिल्कुल 1939 में, अक्टूबर नवंबर 1939 में कांग्रेस जो है लॉर्ड लिथंगो जो आ, ये करते हैं कि इंडिया भी पार्टिसिपेट करेगा सेकेंड वर्ल्ड वार में बिना इंडियन लोगों से कंसल्ट किए हुए, तो इस केस में क्या हुआ कि कांग्रेस मिनिस्ट्री 1939 में रिजाइन कर दी। तो पहला तो सही है। अब इसके रीजन क्या है? Congress wanted fresh election as it was frustrated with the Jinnah campaign. नहीं, ये इसलिए किया था कि, कि लॉर्ड लिथिंगो ने बिना इंडियन लोगों से पूछे हुए बोला कि इंडिया जो है सो सेकेंड वर्ल्ड वार में पार्टिसिपेट करेगा। So the option is C, मतलब सिर्फ एसर्शन सही है, ये एक्सप्लेनेशन है। दूसरा है question, Aurangzeb release Shahu from the prison shortly before Aurangzeb died in 1707। Aurangzeb की मृत्यु होती है 1707 में, बिल्कुल सही है, लेकिन औरंगजेब अपनी मृत्यु से पहले साहू को रिलीज कर देता है, ये गलत बात है। औरंगजेब का जो बेटा होता है प्रिंस अजीम शाह, आजम शाह, वो जो है साहू को रिलीज करते हैं इस होप में कि हमारा मराठा के साथ कन, जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है, है ना, वो ठीक हो जाएगा और साहू को अपने साइड में अगर कर लेंगे तो जो मुगल थ्रोन, मतलब कि जो राजगद्दी के लिए लड़ाई होगी उसमें हमको मराठा हमारे साथ रहेंगे, ठीक है। तो ये आपका प्रिंस आजम शाह, तो औरंगजेब रिलीज नहीं किया था तो ये गलत हो गया। Zulfikar pointed out that Shahu's return to his kingdom would cause a division among the Marathas who would thus be disabled from the plundering the imperial territories. Zulfikar जो है सो वो बताया था, जो आजम शाह थे उसको बताया था कि ऐसा काम कर दो, साहू को रिटर्न कर दो। अगर साहू को रिटर्न कर दोगे तो वहाँ पे जो किंगडम, वहाँ पे क्या होगा, मराठा में ही अलग डिवीजन हो जाएगी। वो जेल में था तो वहाँ पे कोई और आ जाता तो वो आपको डिवीजन हो जाएगी, और जब वो डिवीजन हो जाएगी तो आपको आ, तो उससे आप क्या कर सकते हो, आप आराम से जो प्लंडर कर सकते, तो वो जो है सो जो खजाना लूटते हैं मराठा वाले वो सब वो सब बंद हो जाएंगे, है ना। तो ये भी ये सही है और ये पहला गलत है। ओके, अगला क्वेश्चन है हमारा क्या है कि consider the following statement related to the world war two. Germany attack the US naval base at Pearl Harbor. अब आप देख लो वर्ल्ड वार टू में क्या हुआ था। वर्ल्ड वार टू में दो थे, है ना, एक एलाइज थे और एक एक्सिस पावर थे। सो एलाइज में कौन कौन थे वर्ल्ड वार जो हुई थी उसमें, कब कब चली थी पहले वर्ल्ड वार टू, अब सारी चीज़ों समझो, 1939 से 45 चली थी। अब इसमें एलाइज कौन कौन थे, फ्रांस, ग्रेट ब्रिटेन, है ना, यूएस और सोवियत यूनियन जो रशिया है ना, और थोड़ा बहुत चाइना भी का इसमें था। एक्सिस में कौन था, जर्मनी, इटली और जापान, है ना। ये 1939 से 1945 में चले थे, ठीक है ना। ये जो हुई थी वो treaty of Versailles, treaty of Versailles, treaty of Versailles जो कि 28 जून, है ना, 1999 को वर्ल्ड वार वन के बाद ये ट्रीटी हुई थी, है ना। क्लियर। अब इसमें क्या है, ये कारण क्या है वर्ल्ड वार के, तो ये हम बात करते हैं, ठीक है। आप देख लीजिए वर्ल्ड वार टू हुई थी कब कब, एलाइज के बीच में और इसके बीच में हुई थी, एक्सिस के बीच में 1939 से 1940 के बीच में, 45 के बीच में। इसके मेजर कॉज जो वर्ल्ड वार टू के थे, है ना, ट्रीटी ऑफ वर्साइल, वर्साइल, है ना, ठीक है, और वर्साइल की जो संधि हुई थी, इसके बाद इकोनॉमिक डिप्रेशन थे, है ना, अपीजमेंट की पॉलिसी ख़त्म हो गई थी, मिलिटरिज्म जर्मनी में और जापान में बढ़ गए थे, है ना, और लीग ऑफ नेशन जो फॉर्म किया गया था, लीग ऑफ नेशन, उसके फे, वो फेल हो गया था। ये सारी रीजन थी। अब जो क्यों लड़ाई होती है, पहले जर्मन जो है पोलैंड पे आक्रमण करता है 1 सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को, और दो दिन के बाद Britain and France declared, Britain और फ्रांस बोलता है कि चलो जर्मनी पे वॉर डिक्लेयर कर देता है, ठीक है। और ये 7 दिसंबर 1941 की बात है कि जापानी जो है tried tired of American trade embargo, उसके जो अमेरिकन की जो मोनोपोली थी उससे बहुत थक गए हैं और एक सरप्राइज अटैक करते हैं US navy base of Pearl Harbor पे 7 दिसंबर 1941 को करते हैं। उस समय हैरी ट्रूमैन, है ना, ठीक है ना, सेकेंड वर्ल्ड के समय, वर्ल्ड वार के समय में ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर थे वो विंस्टन चर्चिल थे। और जब हैरी ट्रूमन हैरी ट्रूमन ट्रूमैन जो थे वो जो अमेरिकन प्रेसिडेंट थे, उन्होंने ये आदेश दिया था कि एटॉमिक बम जो है वो जापान पे टेस्ट करो, और 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा और नागासिका नागासाकी पे बम फेंके गए थे। अब हमारे जो क्वेश्चन है, Germany attack the related to World War Two, Germany attack the US naval base at Pearl Harbor. Germany attack किया था, अभी हम लोगों ने पढ़ा था कि जापान ने ये किया था, तो जर्मनी नहीं होगा। Japan attack the US naval base at Pearl Harbor कब किया था? 7 दिसंबर 1941 को। तो पहला गलत हो गया, दो ऑप्शन गए। Winston Churchill was the British prime minister during the, बिल्कुल सही है, ब्रिटिश के प्राइम मिनिस्टर विंस्टन चर्चिल थे। The Versailles Treaty which is generally cited as one of the main causes of the World War Two was signed just before the World War Two. नहीं, ये वर्ल्ड वार वन के एंड में नाइनटीन नाइनटीन में साइन हुआ था, उन्नीस सौ उनचालीस से के आसपास नहीं हुआ था। तो तीसरा तो हो गया गलत, तो आंसर हो गया सिर्फ दो। ये भी पढ़ लेते हैं। Franklin Roosevelt was the president of the United State of America when atom bombs were dropped over the Japanese city of Hiroshima and Nagasaki. मैंने कहा था हैरी ट्रूमैन जो थे वो थे, उन्होंने बहुत बता कहा था कि भाई आप इस पर एटम बम का टेस्ट करो जापान पे, और छः अगस्त और नौ अगस्त को हिरोशिमा और पे और नागासाकी पे बम फेंके गए थे एटम बम। तो ये आपको पूरी क्रोनोलॉजी है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, अब इसमें कुछ पर्सन है और उसके लिखे हुए बुक की बात है, ठीक है। सो अश्वघोष घोष कौन से बुक लिखे थे? सो अश्वघोष ने जो बुक लिखी थी वो थे बुद्ध चरित्र। अश्वघोष ने बुद्ध चरित्र लिखी थी। और नागार्जुन ने क्या लिखी थी? मध्यम माध्यमिका सूत्रा। पतंजलि ने योग सूत्रा, ये तो सबको पता होगा। और रामानुज ने वेदांत संग्रह। तो ये जो बुक है ये लिखी थी बुद्ध चरित्र अश्वघोष ने, नागार्जुन ने माध्यमिका, और जो रामानुजाचार्य ने वो वेदार्थ संग्रह, है ना, और योग सूत्र पतंजलि। अगला क्वेश्चन है, कुछ किंग है और उसके डायनेसिटी के बारे में लिखा हुआ है, तो कौन सी डायनेसिटी से आते थे वो हमें बात करनी है। करिकल, अब करिकल जो है वो करिकल चोला है ना, ये चोला डायनेस्टी के थे, है ना, और संगम पीरियड के समय में ये रूल करते थे, तो चोला से हो गया करिकल, ठीक है। सो ए का टू। रुद्रदामन वन, रुद्रदामन वन एक सौ तीस से एक सौ पचास एडी के बीच में ये सका किंग थे वेस्टर्न क्षत्रप डायनेस्टी का, है ना, सका किंग थे वेस्टर्न क्षत्रप डायनेस्टी का। और मिलिंदा, मिलिंदा क्या था? मिलिंदा को आपको ग्रीक के सोर्स में मियंदर भी बोलते हैं। ये एक सौ तिरसठ से एक सौ पचास बीसी तक किए थे और ये ग्रीक इंडियन किंग थे, ठीक है ना। सो बैक्टीरियन ग्रीक। और कनिष्क जो थे वो कनिष्क जो है, कनिष्का द ग्रेट, वो कुषाण डायनेस्टी से थे। सो डी का four. So the answer is A का टू, बी का फाइव, सी का वन, डी का फोर। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, okay, so this is all about the history portion. Now we are going to start with the science portion. So पहला क्वेश्चन है, which one of the following is a super cooled liquid. Super cooling जो होता है उसको अंडर कूलिंग भी बोलते हैं। तो जो सुपर कूल्ड लिक्विड है वो है ग्लास, है ना। ग्लास सिलिका से बना होता है और सिलिका को जब कूल करते हैं, है ना, लिक्विड स्टेट से, तो ये सॉलिडिफाइड नहीं होता है, है ना, और फ्रीजिंग पॉइंट से बिलो ये नहीं होता है। तो सुपर कूल्ड लिक्विड जो बोला जाता है वो बोलेंगे ग्लास को, ठीक है। सो ये आपको एक्सप्लेनेशन है कि super cooling is also under cooling. और ये प्रोसेस होता है कि टेम्परेचर को, लिक्विड को फ्रीजिंग पॉइंट से बिलो टेम्परेचर को लो करना, सॉलिड बिना बनाया हुआ। Why does bleeding occurs through nose in high mountainous region? जब आप पहाड़ों पे ऊपर जाते हो तो नाक से ब्लड आता है, है ना, नोज से, तो वो क्यों होता है? एक्चुअली जैसे जैसे आप ऊपर जाते हो, है ना, तो प्रेशर जो होता है वो एटमॉस्फेरिक एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो डिक्रीज करता है, ठीक है ना। तो अगर आप जैसे जाओगे तो प्रेशर डिक्रीज करेगा, तो ब्लड वेसल का जो प्रेशर होता है वो आउटसाइड प्रेशर से ज़्यादा हो जाता है, तो उससे क्या होता है, ब्लड वेसल फट भी सकता है, है ना, और इसीलिए नोज ब्लीडिंग या ईयर ब्लीडिंग होते हैं। So the pressure of blood in capillaries is greater than the outside से ज़्यादा होता है, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, which one of the which of the following is detected and estimated by the pollution check carried out on motor car service station पे जो पॉल्यूशन चेक होता है उसमें किस किस चीज़ की चेक होती है? सो लेड और कार्बन पार्टिकल की चेक होती है, है ना, क्योंकि लेड एंड कार्बन पार्टिकल्स को हाईली पॉल्यूटिंग माना जाता है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following causes small air bubbles in water which is stored in a glass vessel to appear the shine with a silvery lustre. अब आप जो बबल्स देखे होंगे, एयर बबल्स, है ना, आ, तो उसका क्या है वो बात करते हैं। सो, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण जो एयर बबल होते हैं वो वाटर के अंदर में साइन करते हैं, बबल बुलबुले जो होते हैं, है ना। So total internal reflection is the answer और ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, weight of a body on the surface of the earth is W one, W one, और अर्थ के सरफेस पे डब्ल्यू वन है, है ना। Weight of the same body is W T at the height of 500 metre पे, ऊपर पे, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये डब्ल्यू वन है और 500 मीटर ऊपर पे ये डब्ल्यू टू है above the surface, and W three the depth at 500 metre, और 500 मीटर नीचे जो है वो डब्ल्यू थ्री इसके वेट है, है ना। The surface of which one of the following is the, तो वेट कहाँ ज़्यादा होगा ना, वेट जो होता है वो मास इंटू जो फोर्स होता है वो मास इंटू जी, तो वेट भी एम इंटू जी ही होगा। सो मास एम और acceleration due to gravity G. Now अगर मान लेते हैं तो यहाँ पे तो मास क्या हो जाएगा एम जी, लेकिन जब भी आप एल्टीट्यूड ऊपर इंक्रीज करते हैं तो वैल्यू जी की डिक्रीज करती है, तो ये लेस देन एम जी होगा, ठीक है। और जब भी आप, ठीक है ना, नीचे जाते हो तो जी की वैल्यू इंक्रीज करता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे ज़्यादा डब्ल्यू थ्री होगा, फिर डब्ल्यू वन होगा, फिर डब्ल्यू टी होगा, ठीक है, क्लियर। तो आंसर हो जाएगा ये, तो ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि which one of the following is not a vitamin, कौन सा इसमें विटामिन नहीं है। तो फॉलिक एसिड जो है विटामिन बी नाइन होता है, है ना, और प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशन के लिए इसको डिफिशियंसी अगर कुछ होती है तो इसको फॉलिक एसिड को फॉलेट के टैबलेट के रूप में यूज की जाती है। So this one is the vitamin है। ओलिक एसिड जो होता है, ओलिक एसिड जो है सो ओमेगा नाइन है, omega nine that's a fatty acid, so ये फैटी एसिड होती है। और पैंटोथेन, तो ये हो गया आंसर हमारा, विटामिन ये नहीं है। और पैंटोथेनिक एसिड जो होता है वो विटामिन बी फाइव है। और एस्कॉर्बिक एसिड तो आपको पता ही कि विटामिन सी है। So these are the explanation. अगला है कि which one of the following statement is not correct, कौन सा सही नहीं है। अब विटामिन पे ही क्वेश्चन है कि विटामिन ए की डिफिशियंसी से रतौंधी होती है, नाइट ब्लाइंडनेस होती है, है ना। So the deficiency of vitamin A causes night blindness, तो ये बिल्कुल सही है। Pain in the muscles and joints along with the fatigue, loss of weight, मतलब कि वजन का कम हो जाना, पुअर वाउंड हीलिंग, घाव जल्दी भरते नहीं हो, है ना, तो ये सिम्टम्स हैं विटामिन सी की डिफिशियंसी की। आ, ये भी सही है हमारा, विटामिन सी स्कर्वी होती है, है ना, विटामिन सी से, और इसमें ब्लीडिंग गम्स वगैरह भी होते हैं। Now bleeding gums and loosening of teeth are symptom of the deficiency of vitamin one. नहीं, ब्लीडिंग गम्स जो होता है, दांत से भी खून निकलना या टीथ लूज हो जाना, है ना, ये सिम्टम है विटामिन सी के कमी का, ठीक है। तो ये हमारा नॉट करेक्ट पूछ रहा है, तो यही होगा answer. The deficiency of vitamin B five can cause inflammation of skin, memory disorder and, बिल्कुल ये होता है, ठीक है, विटामिन बी फाइव की कमी से। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है which one of the following elements is not naturally found in human being, कौन सा ह्यूमन बीइंग में फाउंड नहीं होता है, तो आयोडीन नहीं फाउंड होता है और उसी कारण से, लेकिन हम लोग को आयोडीन ज़रूरत है तो बॉडी द्वारा नहीं बनते हैं, तो ये फूड या सप्लीमेंट से मिलते हैं, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है glycerol is a constituent of shaving cream. Glycerol चिकना सा एक ये होता है, है ना, सो इसको सेविंग सोप में मिलाया जाता है कि जल्दी से ड्राई ना हो, है ना, रैपिड ड्राइंग ना हो, इसलिए सेविंग क्रीम में इसको मतलब जल्दी से सूखे नहीं, है ना, तो ये आपको सही है। और ग्लिसरॉल एंटीसेप्टिक नहीं है, ओके, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है phenol is commonly used as the disinfectant. बिल्कुल फेनॉल जो है एंटीसेप्टिक में भी काम करता है और डिसइनफेक्टेंट में भी काम करता है। और जैसे डिसइनफेक्ट स्किन को डिसइनफेक्ट करने के लिए या जो रिच इचिंग हो रही है उसको रिलीव करने के लिए भी फेनॉल का यूज करते हैं, तो ये सही है। Phenol is not harmful to living human tissues even at a very high concentration, बिल्कुल गलत बात है। अगर फेनॉल आप लगाते हो तो ज़्यादा फेनॉल हो जाएगी तो इरिटेशन हो सकती है स्किन, आई, नोज में या गले में, है ना, नर्वस सिस्टम में भी प्रॉब्लम हो सकता है, वेट लॉस हो जाएगा, वीकनेस हो जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि किसी भी कंसंट्रेशन में फेनॉल को यूज़ करेंगे तो ह्यूमन बीइंग के लिए हार्मफुल नहीं है, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, okay, so this is all about the science portion. Now it's a labour laws question and economy. The member of the Employees Provident Fund and Exempted Provident Fund are eligible for the Employees Deposit Link Insurance Scheme. अब ये क्या है, जो एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड और जो 1952 एक्ट है उसमें है कि उसका काम ही है कि टू प्रोवाइड फॉर द, देखो आप, the Employees Provident Fund and Miscellaneous Provision Act 1952, इस, इसका ऑब्जेक्टिव है to provide for the institution of provident fund, pension fund and deposit link insurance fund for employees in factories and other establishment, applicable to any other establishment employing 20 or more person or class of such establishment, ठीक है ना।
Employees pension scheme is a social security scheme. Okay, so आप, आप इसमें देख लीजिए, तो ये जो हो गया, तो इसमें क्या होगा कि ये सही है आपको कि the member of employees provident fund ये एग्जेम्प्टेड है, लेकिन जो ईपीएफओ के ही मेंबर है उस, ठीक है ना, वो आ, क्या कहते हैं उसको, डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस से एग्जेम्प्टेड है, ठीक है, वो एलिजिबल है, है ना। Employees pension scheme 1995 was introduced for industrial worker. Employees pension scheme जो था वो एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम था जो ईपीएफओ के द्वारा ही चलाई जाती थी ऑर्गेनाइज सेक्टर, सेक्टर के एम्प्लॉय के लिए। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आपको चलाया जाता था इंडस्ट्रियल वर्कर के लिए, ठीक है। Coverage under the Employees Provident Fund and Miscellaneous Provision Act is restricted to establishment employee 20 or more person. ये हमने पढ़ा था कि ये एप्लीकेबल होगी जहाँ पे 20 या 20 से अधिक लोग होंगे, ठीक है। और एम्प्लॉय तो पहला सही हो गया क्योंकि पहला में है कि the member of the employee provident fund and exempted provident fund are eligible for the employee, दोनों एलिजिबल है डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस स्कीम का। So 1 and 3 is the answer. क्या है, India had a plan holiday 1966 से 1969 तक प्लान हॉलीडेबल था। अब थर्ड प्लान जो गवर्नमेंट की थी वो सक्सेसफुल नहीं हुई, तो फिर जो है फेल्योर हो गई। तो उसमें 1966 से तीन ठो एनुअल प्लान की गई, 66 टू 67, 67 टू 68 और 68 टू 69, ये थ्री एनुअल प्लान किया गया था। अब ये पूछ रहा, अब, अब ये पूछा जा रहा है कि क्यों ऐसा हुआ था, है ना। तो इसके जो मेन रीजन थी वो इंडो पाकिस्तान कन्फ्लिक्ट जो हुई थी, इंडो पाकिस्तान और इंडो चाइना, उसके कारण हुआ था। और सीवियर डॉट जो आया था, जो सूखा आया था, वो नाइनटीन सिक्सटी सिक्सटी मतलब ड्यूरिंग द प्लान हॉलीडे में ही आया था, उस समय आया था। सो तो हमारा आंसर जो होगा ये इसके कारण से नहीं हुआ था, वॉर के कारण ही मेनली हुआ था, बट जो ड्रॉट हुई थी वो हुई थी during the first plan holiday. So one only is the answer, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement with reference to the census 2001। अब 2001 नहीं, अब तो 2011 की सेंसस हो गई, तो उसके अकॉर्डिंग ये आपको लिटरेसी के बारे में बात कर रहा है। तो मैं आपको बता देता हूँ, पूरी कंट्री की लिटरेसी जो थी 74.04% था, 82.14 जो मेल की थी और ये टोटल था, और 65.46% जो है वो फीमेल का था 2011 के सेंसस में। और अर्बन में, अर्बन के एरिया में आपको 83.18% था, हायर था, और रूरल एरिया में ये आपको 71.42% था। तो आप इतनी डाटा याद रखिए। वही से पूछा गया था rural urban literacy gap continue to diverge, तो ये तो सही है, बट आपको 2011 के अनुसार से याद रखना है। तो ये मैंने आपको इसमें लिख दिया। अगला क्वेश्चन है कि Uttar Pradesh and Bihar are two state with maximum population of the schedule caste. Uttar Pradesh और बिहार दो ऐसे स्टेट हैं जिसमें सबसे ज़्यादा शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन है। गलत बात है, उत्तर प्रदेश एंड वेस्ट बंगाल ऐसे दो स्टेट हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन है, ठीक है। और Punjab has the highest ratio of schedule caste population to its total population, तो जो परसेंटेज की बात करें तो उसमें पंजाब है, तो बिल्कुल दूसरा सही है। इसके बाद there was a provision for setting up a national commission for schedule caste and schedule tribe under the article 338 of the constitution of India, बिल्कुल सही है। However the constitutional amendment act separate national commission for the schedule caste and national commission for the schedule tribe have been set up, ठीक है, तो बिल्कुल सही है, ये भी हमारा सही है। So the answer is C. Clear. अब क्या है कि इसमें कि अब मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि हुआ क्या है कि सब पैंसठवीं कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में तो लिखा था कि हमें national commission of schedule caste and schedule tribe होने चाहिए, तो पैंसठवां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से 1990 से आर्टिकल 338 में national commission for schedule caste and schedule tribe बनाया गया। Eighty ninth constitutional amendment act 2003 में इसको बाइफर्केट कर दिया गया कि भाई 338 जो होगा वो national commission of schedule caste रहेगा और आर्टिकल 338 ए जो होगा वो national commission of schedule tribe होगा। एक सौ दोवां constitutional amendment act, one hundred second constitutional amendment act जो कि 2018 में वो आर्टिकल 338 बी भी ऐड किया था जिसमें national commission for backward class भी ये था, तो आप ये याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है the average population density of India is between 600 to 700, ये सब पुरानी डाटा हो गया। जुलाई आपकी बात करो टेंथ फाइव ईयर प्लान में, okay so average population density जो था वो 382 पर स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है, तो ये पहला तो हो गया गलत, ठीक है। 2002 से 2007 तक is the year duration of tenth five year plan, ये सही है, दसवीं फाइव ईयर प्लान थी उस समय। Installed electricity generation capacity in India is in excess of two lakh megawatt, वो उस समय का टू लाख था, अभी तो फोर जीरो जुलाई 2022 की अगर बात करें तो इतना मेगावाट है, four lakh three thousand seven hundred sixty megawatt, ठीक है, तो ये अभी के अनुसार से इसके आंसर बनेंगे, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है consider the following statement with reference to the United Nation Organisation. अब यूएन के बारे में, अब in the general assembly of the UNO no member nation has veto power, बिल्कुल आपको जो पांच मेंबर है permanent member UN security council के, उसके पास वेटो पावर है, तो ये जो नो मेंबर बोला है वो गलत हो गया। In the security council all permanent member must vote in the affirmative if a resolution is to pass, सबको अफर्मेटिव करना पड़ेगा, बिल्कुल सही है, है ना, ठीक है। और जो फाइव परमानेंट मेंबर कौन कौन है, China, France, Russia, United Kingdom और यूएसए, और दस नॉन परमानेंट मेंबर होते हैं जो दो साल के लिए सेलेक्ट किए जाते हैं, है ना। और अगर मान लीजिए सिक्योरिटी काउंसिल का डिसीजन अगर है, अगर प्रोसीड्यूरल मैटर पे है, ठीक है ना, तो आपको नौ अफर्मेटिव कम से कम नौ वोट चाहिए, नॉन परमानेंट दस और परमानेंट पाँच। तो नॉन अगर कुछ प्रोसीड्यूरल मैटर पे है, सो ऑल मैटर पे आ, की बात नहीं है, तो इसलिए हम लोग ये नहीं होगा, ठीक है। तो दोनों में से कोई सही नहीं है। तो इसमें क्या है कि अगर डिसीजन जो होगा सिक्योरिटी काउंसिल का प्रोसीड्यूरल मैटर पे होगा तो नौ लोगों का एफर्मेटिव वोट चाहिए, और अगर बाकी और कोई भी मैटर होगा, है ना, ठीक है ना, तो तो उसमें क्या होगा कि नौ नंबर नौ मेंबर का एफर्मेटिव वोट और उसमें परमानेंट मेंबर्स के कंकरिंग वोट होने चाहिए, ठीक है। तो ये आपको एक्सप्लेनेशन में दी हुई है। अगला क्वेश्चन है, recently the four public sector general insurance company have launched a community based universal health insurance scheme, ठीक है, अभी लॉन्च किया गया है। और according to the constitution of India to the task of, ये तो उस समय का न्यूज है तो उसको हम छोड़ते हैं। According to the constitution of India the task of promoting public health primarily rest with the union government. Article 47, 47 कहता है कि duty of the state to raise the level of nutrition and the standard of living and to improve public health, है ना। तो ये स्टेट गवर्नमेंट की ड्यूटी ऑफ द स्टेट मतलब ये यूनियन गवर्नमेंट की ड्यूटी है, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। नाउ प्रोड्यूस है और मेजर uh, प्रोड्यूसर कौन सी स्टेट uh, है उसके बारे में बात कर रहे हैं। सो uh, जो रबर है वो आपको पता होगा कि केरला में सबसे ज़्यादा होता है, और जो सोयाबीन है, सोयाबीन जो है वो कहाँ होती है? सोयाबीन आपको ये होती है मध्य प्रदेश में सोयाबीन सबसे ज़्यादा, और ग्राउंड नट जो है वो आंध्र प्रदेश में होती है, और वीट जो होती है वो उत्तर प्रदेश में होती है। So the answer is C. जो मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट है वो है, फैक्चुअल क्वेश्चन है। दूसरा इसमें है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कुछ दिया हुआ है और स्टेट दिया हुआ है। सो भीतरकनिका कहाँ पे है? सो भीतरकनिका जो है वो है आपको भीतरकनिका जो है सो उड़ीसा में है। पंचमढ़ी तो सबको पता होगा मध्य प्रदेश में है। इसके बाद पोचारम जो है, पोचारम जो है वो आंध्र प्रदेश में है, और सरवती जो है वो कहाँ पे है? वो कर्नाटका में है। तो इसके आंसर हो जाएंगे सी। तो ये लोकेशन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, the salinity of the open sea is very high compare to that of the inland sea. एक होता है ओपन सी और एक होती है इनलैंड सी। तो इसमें कह रहा है कि जो ओपन सी की सैलिनिटी हाई होगी, नहीं आप सोच लो कि जो क्लोज सी होगी, क्लोज सी होगी इनलैंड सी, उसकी सैलिनिटी हाई होगी, बंद रहेगा। ओपन सी में तो उसमें वाटर जाती है नदियों के, तो वो तो सैलिनिटी कम ही होगी। तो the salinity of the open sea is very high, तो ये ऐसा नहीं है। तो ये the water of river flowing into open sea contains dissolve, बिल्कुल जो वाटर होती है वो डिजॉल्व सॉल्ट भी लेके जाती है, ठीक है। तो डी ऑप्शन हो गया। अब क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, in India intensity of cropping is high in the state of peninsular plateau. Peninsular plateau में इंटेंसिटी ऑफ क्रॉपिंग हाई है। सो क्रॉपिंग इंटेंसिटी क्या होता है कि आ, कितना एरिया में आपने gross cropped area by net sown area, net कितना है इंटू हंड्रेड। तो इन इंडिया में पेनिनसुलर प्लेटू में नहीं है, जो एलुवियल प्लेन है जो आपको नॉर्थ इंडिया में है वहाँ पे ज़्यादा जो है सो इंटेंसिटी ऑफ क्रॉपिंग है। In India the state of Punjab and Haryana have the highest proportion of the net sown area to total geography. जितना ज्योग्राफिकल एरिया है उसमें नेट सोन एरिया ज़्यादा है, सो बिल्कुल सही है। South west monsoon session is termed as a kharif session of crops, ये भी सही है। सो आंसर क्या हो गया 2 3। अब ज्योग्राफी के क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, बट आप थोड़ा इसको देख सकते हैं। कंट्री है और उसके लोकेशन है, तो बहमास, ठीक है, बहमास कहाँ पे है, ठीक है ना, बहमास है नॉर्थ अटलांटिक ओशियन में, है ना। और बेलीज जो है, बेलीज जो है वो कहाँ पे है, बेलीज जो है नॉर्थ अमेरिका में है। और मैकेडोनिया जो है, मैक, मैकेडोनिया, मैसेडोनिया है, सो मैसेडोनिया है यूरोप में। और गैबन जो है, गैबन आपको पता होगा कि गैबन कहाँ पे है, अफ्रीका में। सो द आंसर इज, आपको आंसर जो होगा वो सी होगा। लोकेशन है। अगला क्वेश्चन है कि आपको west, going from the west of the United State of America to the east, तो north south east west going, ठीक है ना, आ, क्या लिखा हुआ है कि going from the west of the United State of America to its east, so कौन सा सीक्वेंस है, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हो, अब इसमें आपको पूरा पता होगा तभी आप सॉल्व कर सकते हो। देखो आप इसमें आ, हमारे पास जो भी हैं, एक है क्या, सैन फ्रांसिस्को, तो सैन फ्रांसिस्को यहाँ पे है, तो सबसे वेस्ट में कौन सा हो गया, सैन फ्रांसिस्को, ठीक है। इसके बाद आपको सैन फ्रांसिस्को के बाद हमें लॉस एंजल्स करने हैं, और फिर आपको करना है लॉस एंजलिस यहाँ पे है, लॉस एंजलिस यहाँ है। इसके बाद आपको हॉस्टन का कर, हॉस्टन देखने हैं हमें, और हमें देखने हैं एक न्यूयॉर्क, ठीक है। उसके बाद हमारा कौन सा था, हॉस्टन है, तो हॉस्टन यहाँ पे है और न्यूयॉर्क सिटी यहाँ पे है। तो वेस्ट वेस्ट आप समझ गए, San Francisco, Los Angeles, Houston और New York City. So the answer is San Francisco, Los Angeles, Houston and New York. अगला क्वेश्चन है कि बीच के बारे में कुछ बीच रिजोर्ट्स दिए हुए हैं और स्टेट कौन से में है। तो दीघा कहाँ पे है, दीघा आपको वेस्ट बंगाल में दीघा है। और कोबिलोंग जो है, कोबिलोंग कहाँ पे है, कोबिलोंग जो है वो तमिलनाडु में है। चेराई जो है वो केरला में है, और मुरुद जंजीरा जो है वो महाराष्ट्र में है। So the answer is A. तो ये लोकेशन है, ये फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है where are the maximum number of major ports located in India. तो जो मेजर पोर्ट्स हैं वो टोटल थर्टीन है, है ना। तो थर्टीन है, सबसे ज़्यादा जो मेजर पोर्ट्स हैं वो कहाँ पे हैं, तमिलनाडु में। आपको ये देख लीजिए, Kochi port, Ennore port, Haldia port, Kolkata port, Kandla port, Mangalore, Marmagoa, Mumbai, Jawaharlal Nehru, Paradip port, Tuticorin port, Visakhapatnam और चेन्नई पोर्ट। अब देख लो तमिलनाडु में एक, तमिलनाडु में दो और ये तमिलनाडु में तीन पोर्ट हैं। मेजर पोर्ट की बात कर रहे हैं, माइनर तो बहुत सारे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि which country among the following is the biggest producer of cotton. अब ये कॉटन में लड़ाई चलती रहती है इंडिया और चाइना की। तो इंडिया अभी प्रेजेंट की अगर बात करें तो वर्ल्ड की सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, ये कभी इंडिया कभी चाइना आता रहता है। और गुजरात जो है इंडिया में जो ये है वो गुजरात सबसे लार्जेस्ट प्रोड्यूसिंग ऑफ स्टेट है कॉटन का, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पे ए बी लिखा है। Which one of the following is not a correct statement, कौन सा सही नहीं है? The height of western half of the Himalaya is greater than that of the eastern half of Himalaya, ये गलत है। वेस्टर्न हाफ से uh, जो uh, जो एल्टीट्यूडनल वेरिएशन है वो ईस्टर्न हाफ में ज़्यादा है, है ना, इंडिया के ईस्टर्न हाफ में, ठीक है, तो ये गलत हो गया। हिमालय यंग फोल्ड है, ये पता है। Shivalik range are made of unconsolidated river basin, ये भी सही है। The Himalaya are wide in Kashmir and become narrow towards the east, ये भी सही है, ठीक है, तो ये आपको समझ में आ गया। Now which one of the following is not a tributary of the river Godavari. Godavari, अब गोदावरी की ट्राइब्यूटरी की बात करते हैं, ठीक है ना, कोयना, मंजरा, प्राणहिता और वारधा। तो आप देख लीजिए ये गोदावरी है और गोदावरी रिवर है, और गोदावरी रिवर की जो ये क्या है, क्या गोदावरी रिवर का जो ट्राइब्यूटरी है वो कौन कौन है, ये भीमा है, मंजरा है, है ना, ये ट्राइब्यूटरी है। इसके बाद पेनगंगा है, वर्धा है। तो मंजरा पूछा है, वर्धा पूछा है और एक प्राणहिता भी है, ठीक है ना। तो ये सारी जो हैं वो क्या है इसके ये हैं, बट कोयना नहीं है, बाकी भी इंद्रावती सबरी है, बट कोयना रिवर जो है ट्राइब्यूटरी है किसकी, कृष्णा रिवर के। तो कौन सा नहीं है, कोयना। अगला क्वेश्चन है which one of the following is the correct statement, spring tide occur on the full moon day. तो spring tide full moon day के दिन भी होता है और न्यू मून डे के भी होता है, तो ये सही है, मानेंगे इसको, ठीक है। तो सही पूछ रहा है तो यही आंसर हो गया। Neap tides occurs on the new moon day only, नहीं, नीप टाइड्स जो होता है दो बार होता है ना, when the moon and sun are in the quadrature. तो क्वाड्रेचर में कब कब दो बार होंगे, तो दो बार होते हैं। So only new moon day में नहीं होगा, ये क्वाड्रेचर में जब होता है तब होता है, तो ये तो गलत हो गया। The west coast of India experiences tide four time a day, नहीं, दो टाइम अ डे ये करता है। Tides do not occur in the gulf, ये गलत है, गल्फ में भी ट्राई टाइड्स होते हैं, ठीक है। तो करेक्ट स्टेटमेंट जो होगा वो पहला हो जाएगा। ये आपको डायग्राम है, ये न्यू मून और इसके स्प्रिंग टाइड के और न्यू न्यू टाइड नीप टाइड जो कि क्वाड्रेचर में होगा। तो अगला क्वेश्चन है कि Kaziranga national park is world heritage site recognise by UNESCO, बिल्कुल सही है। काजीरंगा जो है वो असम में है और उसको यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में दिया गया है। वहाँ पे great Indian one horn rhino ज़्यादा रहते हैं और Kaziranga national park is home to sloth bear and hoolock gibbon, ये भी सही है। So the answer is C, ठीक है। Which one of the following pairs is not correctly match, कौन सा है, किस नदी के किनारे है, कौन सी सिटी। सो अहमदाबाद जो है वो अहमदाबाद जो है वो साबरमती नदी के किनारे है, हैदराबाद मूसी नदी के किनारे, लखनऊ गोमती के किनारे और सूरत जो है वो ताप्ती नदी के किनारे हैं, तो ये गलत हो गया है ना। और नर्मदा नदी के किनारे जबलपुर सिटी बैठ जबलपुर जबलपुर सिटी जो है सो नर्मदा नदी के किनारे है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, ये कुछ इंस्टीट्यूशन है और सिटी है। राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ, अब राष्ट्रीय संस्कृत विद्यापीठ का दिल्ली में भी है, है ना, और यहाँ पे है दिल्ली में भी है, और राष्ट्रीय ये जो है आपको तिरुपति में भी है। तो तिरुपति इसमें दिल्ली ऑप्शन है नहीं, तो तिरुपति को ऑप्शन को ये करते हैं। और महर्षि सन संदीपनी राष्ट्रीय वेद विद्यालय प्रतिष्ठान, ये जो है तो महर्षि संदीपनी राष्ट्रीय वेद विद्यालय जो है वो उज्जैन में है हमारा। तो ए का फोर, बी का five, so the answer is. और जो Central Institute of Indian Language है वो मैसूर में है, और Central Institute of English and Foreign Language जो है वो है आपको हैदराबाद में। So B is the answer. अगला क्वेश्चन है, Railway जोन है और उसके हेडक्वार्टर है। अब इस टाइप के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। सो ईस्टर्न सेंट्रल Railway का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? ईस्टर्न सेंट्रल Railway का जो हेडक्वार्टर है और वो है आपको हाजीपुर में, ईस्टर्न सेंट्रल वार का। नॉर्थ वे नॉर्थ वेस्टर्न का जो है सो जयपुर में है। नॉर्थ सेंट्रल Railway का जो है, नॉर्थ सेंट्रल Railway का कहाँ पे है? नॉर्थ सेंट्रल Railway का आपको है इलाहाबाद में, और साउथ वेस्टर्न Railway का हुबली में है। अब जबलपुर में क्या है? तो जबलपुर में आपको वेस्ट सेंट्रल Railway का हेडक्वार्टर है, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है। अगला क्वेश्चन है, कुछ इंस्टीट्यूशन है और उसके लोकेशन है। Indian Institute of Public Administration, so Indian Institute of Public Administration जो है वो है आपको दिल्ली में। So Indian Institute of Public Administration Delhi में है। VV Giri National Labour Institution, VV Giri National Labour Institution जो है वो नोएडा में है। National Institution of Institute of Financial Management वो जो है आपके वो फरीदाबाद में है, और National Law School of India University ये बेंगलोर में है। So the answer is B. ये सब फैक्चुअल क्वेश्चन है, इस पर ज़्यादा टाइम नहीं देना है। अगेन फेमस प्लेस कंट्री का है अलेक्जेंड्रिया, आपको पता होगा अलेक्जेंड्रिया कहाँ पे है। अलेक्जेंड्रिया जो है सो इजिप्ट में है, है ना। सो अलेक्जेंड्रिया इन इजिप्ट। इसके बाद ब्लैक पुल कॉन्स्टेंटिनोपोल तो आपको पता होगा, कॉन्स्टेंटिनोपोल जो है वो कहाँ होगा? कॉन्स्टेंटिनोपोल जो है वो तुर्की में है, है ना। और तो ये हो गया ए का फाइव और सी का वन, जो ए का फाइव सी का वन दोनों में है, ठीक है। और इसमें क्या हो जाएगा कि ब्लैक पुल प्लेजर जो है वो ग्रेट ब्रिटेन में है। So the answer is B, ठीक है। और जो फ्लोरेंस है वो क्या पे होंगे? वो जो है सो इटली में होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि आउटस्टैंडिंग स्पोर्ट पर्सन जो एथेंस ओलंपिक ओलंपिक्स हुआ था, तो अभी के ओलंपिक्स पे ये क्वेश्चन आप कर सकते हो। उस समय के है जो तो वो कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंस है नहीं उसके, वैसे आप देख सकते हो इसके आंसर सी है, ठीक है। Outstanding sports person at the Athens Olympics, उस समय एथेंस ओलंपिक्स थी, उसके क्वेश्चन पूछे थे। Who won the hundred metre race for men in the Athens Olympics, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंस नहीं है, जस्टिन गैटलिन थी, वो उस समय का न्यूज है। इसके बाद डिस्टिंग्विश वुमेन और उसको नाम से किस तरह से जाना जाता था वो है। अब ये देखो ऑन्ग सान सू की, है ना, ऑंग सान सू की है जो है, ये एक पॉलिटिकल लीडर है, है ना, वो वो कहाँ के हैं, म्यांमार के पॉलिटिशियन हैं, ठीक है। और आसमा जहांगीर जो है वो पाकिस्तान की ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट थी। नोरा जोन्स जो है वो अमेरिकन सिंगर है और मारिया शारापोवा जो टेनिस प्लेयर है। तो ये तो आपको पता होगा ही। So the answer is D. अगला क्वेश्चन है कि ऑथर है और उसके बुक है, तो बिल क्लिंटन ने क्या बुक लिखी थी? सो ऑथर और बुक है तो बिल क्लिंटन ने लिखी थी between between hope and history. इसके बाद नेल्सन मंडेला का आपको पता होगा लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, तो सी का फोर, तो ये तो दो ऑप्शन ऐसे ही चले गए, है ना, और ए का वन हो गया। So the answer is this one. So Henry Kissinger का जो बुक है वो है डिप्लोमेसी और हिलरी क्लिंटन का है लिविंग हिस्ट्री। अगला है डिस्टिंग्विश्ड वुमेन है और किस एरिया में उसको जाना जाता है, तो वो है, तो आप देख सकते हैं राजा रेड्डी और राधा रेड्डी जो हैं वो कुचिपुड़ी डांसर हैं, डांसर हैं, कौन सी डांसर? कुचिपुड़ी डांसर, है ना। और कल्पना लाजमी जो है वो फिल्म डायरेक्टर है। शांता सिन्हा जो है वो कम्युनिटी लीडरशिप में है, कम्युनिटी लीडरशिप में, और एंटी चाइल्ड लेबर एक्टिविस्ट है। और रोमिला थापर तो हिस्टोरियन है ही। So the answer is this. अगला क्वेश्चन है हमारा कि why was the region of Darfur of Sudan in news recently. उस समय न्यूज में था, एक कॉन्फ्लिक्ट चलती चल रही थी, है ना, आ, तो वो उसके कारण न्यूज में था, तो इसके बारे में मैंने ये बता दी है, आप इसको देख लेना। अगला क्वेश्चन है who among the following Indian film director actors was honoured with the Order of the British Empire in 2004। तो 2004 में जो भी हो रहे हों, अभी जो है जो चेयरमैन ऑफ पिरामल ग्रुप के चेयरमैन हैं, पिरामल ग्रुप के चेयरमैन हैं अजय पिरामल, ठीक है। सो अजय पिरामल जो है उनको मिला है commander of the order of order of British Empire, वो क्वीन के द्वारा मिला गया है, ठीक है। तो अभी का पिरामल ग्रुप का अजय पिरामल होगा। Now, what was the total expenditure of education both by the central and state government during the year 2002-3 as an approximate percentage of the gross domestic product? ठीक है, तो जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा क्या ये किया गया था, तो 22-23 में ये 2.9% है दोनों का, लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे 22-23 के अनुसार से 2.9% ऑफ टोटल कंट्री जीडीपी खर्चा है, ठीक है। तो अब क्या है कि in its global development finance report 2004 the World Bank has categorise India as a less indebted country for the year 2002। तो ये इस क्वेश्चन का जो है उस समय के अनुसार से था। So during the last decade India's outstanding external debt has considerably reduced, ये उस टाइम के अनुसार से है। Where is the holy shrine of Imam Ali in Najaf located? ये जो है श्राइन ऑफ इमाम अली जो है वो नजफ इराक में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा, okay, so this is all about the um, 2004 uh, part 2. Okay, uh, so you can get the PDF from um, this channel, and uh, thanks for watching.